यह वीडियो मधे आपने डिसकस करना रहोत 11 स्टाइंडर सा चाप्टर नमबर 10 विच इज स्टेट्स ऑफ मैटर यह चाओर बेस्ट माझा करें 9 शिफ्ट मधून तोटल 10 क्वेस्टन्स अवेलेबल धाले आहे तो विच मीन्स की प्रतेक्श शिफ्ट मधे अपने कंसिडर करूँ शोक्तो की इथे एक क्वेस्टन अपने ला दिसना रहे ओके नव विदाउट वेस्टिंग अनी मोर ताइम विविल स्टाइट विच एक्स्पेनेशन अफ वेस्टन नमबर 1 पहला क्वेस्टन मधे आप लेगड़े गीवन आहे 0 डिगरी सेल्सियस ला गास सो वॉल्यूम 22.4 लिटर तर वाट विल बी तेम्परेचर इन केल्विन तो रीज लॉल्यूम 224 लिटर आता अप लेगड़े इथे रिलेशन आहे बिट्विन वॉल्यूम अन तेम्परेचर जे रिलेशन में इता आप लेला फ्रॉम चाल्स लॉ। ते रिलेशन कुठुन में इना राहे तो उजिंग चाल्स लॉ। विच स्टेट्स दाट वॉल्यूम इस डिरेक्ली प्रपोर्चनल तो टेम्परेचर अता हे इस रिलेशन आपन अपन अप्लाई केला तो इथे एक् स्केल डिग्री सेल्सियस सा कन्वर्जन जर कराई चाल्सेल तो यू हाव तो एड 273 हाजो नंबर आहे हाँ डिग्री सेल्सियस मदे आड कराई सा कि आप ला आंसर में इता केल्विन मदे आता पहिला वॉल्यूम आप लागीवन आहे 22.4 लीटर त्या साथ ही जे टेम्परे चाल्स हो खतो आज ती 2 इकोल तो 224 इंटो 273 दिवादर जाचा आंसर बनेल 2730 कल्विन जो आहे अप्ते केले इता और अप्शन T moving to next question if N2 gas is compressed at 2 atm from 9 liter to 3 liter compression के लए from 9 liter to 3 liter अनी temperature आहे 300 तर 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 same temperature ला at same temperature we have to find the final pressure अता इथे आप लेकर रिलेशन आहे between pressure and volume जे के आप लेकर में तर using boils law प्रेशर आनी volume चे लेकर रिलेशन आहे जाहे given by boils law says P is inversely proportional to V हे relation काय सांगत कि समझा आपन pressure increase के लए तो volume decrease होना रहे pressure चे लएकर रिलेशन के लए तो volume काय होता है decrease होता है now using this law आपन लिएउश आपतो P1V1 equal to P2V2 P1V1 equal to काय बनना रहे P2V2 आथा यहाज़ा values आपन सब्सुरीट के लिए तो पहिला जे pressure आहे तो इगीवन आहे आपनला 2ATM तो 2ATM ला आपनला वोल्यूम आहे 9L आथा जे P2 आहे नभीन प्रेशर तो आपनला फाइन कराए चे जेवा volume 3L बन ले तो मग P2 साथी ही equation 1L 2 इंट 9 आपन 3 3 आपनने 9 it one लाए नभी 3 इंट 2 आपनला वोल्यूम आपनला वोल्यूम आपनला आपनला एम आपनला एम एम लाखे जे सुर्णा इंट 9 degrees celsius now we have to find new volume if balloon pulls to 80 degree celsius यहा question मधे अपले कडे relation आहे between volume and temperature relation आहे between volume and temperature which is again Charles law now using Charles law V is directly proportional to T so V1 by T1 equal to V2 by T2 फक्त हे relation apply करताना always remember temperature आहे आपन घेतो Kelvin मदे using these values now V1 आहे तो consider कर आपन 2000 जो दिलेल आहे divided by ते जे temperature आहे which is 99 degree celsius तो ते आप 99 plus 273 equal to V2 that we have to find upon when temperature आहे 80 plus 273 okay आता इथे जाल तुम्हीं बगाल ते है है जाल जे solution आहे है जे solving आहे है जाल तुम्हीं करत बसला तो it is going to take some time but instead of that if you focus on options इथे जाल तुम्हीं options वर focus केला आणि by understanding law आपन सांगुश जोकतो कि जे वा volume decrease होते sorry temperature डेवा decrease होते temperature decrease होते ता volume decrease होना रहे और यू can see 99 जा जाले मंजे जे volume आहे ते पन काई जाल पाई जेडे ता ते पन decrease जाले पाई जे आता जर तुम्हीं option बगाल तो option A C आणि B या तिल्दी option मधे volume increase जाले मार हाईला एकाच option 1897.8 तो even without solving तुम्हीं solve केले तरी चालना रहे we will get the answer but थोड़े options दर बगित ले तो तुम्हाला ते answer पटकर मियून जाले okay we will move to next question equal masses of H2 H2 चा आणि H2 चा equal mass घेतले लाहे at constant temperature तर आप्टले दा फाइन कराएचा है ratio ratio of partial pressure okay now since आपन 2 गहन चाई मास equal घेतले H2 आणि H2 इथे आता डाल्टन स्लोची concept आपन अपलाई करा रहे okay डाल्टन स्लोची concept आपलाई कराई चाई है इथे आपलाई करी relation का असता है डाल्टन स्लोचा कोना पर ही जे partial pressure असना रहे तो इट इस its mole fraction multiplied by total pressure okay तो H2 साथी partial pressure of H2 will be its mole fraction into total pressure same way pressure of helium will be its mole fraction into total pressure okay अपलाई रेशो फाइन कराई चाई कोना चाई फाइन कराई चाई तप H2 अपन PHE हाजो रेशो आहे हाँ कासा बनेल बगा तो mole fraction of H2 into total pressure अपन mole fraction of H2 helium into total pressure नाउ दोन ही केस होनों total pressure cancel होई आता जब mole fraction ला आपन expand केला तो mole fraction काई बनता N of H2 upon total moles अप डिवाइड बाई N of H2 upon total moles आता हे total moles पन cancel होतील तो श्याउची शिल्लक काया रहना रहा है N of H2 upon N of HE जे आपन कशे फाइन करू शोक्तोरे ते फाइन करने साथी अजून relations अ पूरे बगाल तो ते अस्त गिवन मास अपन मुलार मास तो गिवन मास अपन मुलार मास अपन सेम आए तो फाइनली आपने करे शिल्लक काया रहना रहा है मुलार मास of HE verticelle divided by मुलार मास of H2 which will say मुलार मास of HE helium just the 4 मुलार मास of H2 test the 2 the 4 upon 2 that will be 2 is to 1 okay this will be our ratio moving to next question find temperature in degree Celsius degree Celsius मादे आपने आपने ते अपने आपने लाइ ते नापने है से इस वोल्यमेंट प्रेशर अफ तू मोल अफ न आइडियल गैस इस ट्वेंटी इम्क्यूब और फोर पॉइंट नाइडियल गैस इक्वेशन गाया है तो पीवी इस इक्वेल टू एनार्ट जैचा मध्या आप्तला फाइंड करेशे टेंपरेचर तो टेंपरेचर साथ एक V अपान एनार्ट नाव यूजिं इस एक्वेशन प्रेशर जाहे प्रेशर आहे अप्लेट एकड़े 4.926 इन्टू वोल्यू माहे 20 dmq डिवाइड बाय मोल साहे दोन दोन मोल साहे इन्टू वी हाव आर आज 0.0821 आता हाट 2 आनि हाट 20 आहाँ चांसल के लाता हे बने लिग 10 ठीक हाज़ो 0.082 आहे त्याचा साथी मी आसा लिना रहे इथे 4.9 इंटू 10 लाइट विल बी 49.26 डिवाइड बाय इथे खाली लितो हे 8.21 इंटू 10 रस तू माइनस 2 हे काई के लड़े ता हे डेसिमल पॉइंट शिप्ट के लड़े ओके आता 49 अपॉन 8 49 अपॉन 8 त्या आंसर देना रहे एप्रोग्जीमेटली सहा काउच 8 6 अफॉर्ट इस सगी नहीं तो सहाच जाओ यह पास बनेल ओके हाट 10 रस तू माइनस 2 वहर गेला तो बनना रहे 10 रस तू प्लस तू तो 6 इंटू 10 रस तू प्लस तू जेकी बनेल 600 जो आहे अप लेकड़े इथे ओप् केफर करेची गरज आहे त्या साथी यू कैन मूँव तू दा वन शॉट वीलियो फॉर्स तो पाहिला बगुंग्या अनि नंतर मद अगें क्वेस्टन सॉल करां Moving to next question A close container contains mixture of non-reactive gases Non-reactive gases से mixture आहे ठीक है A आनि B gases दे लेले आहे तरचे मादे partial pressure दो गहाँ चेगी mention के लेले आहे त्या वरून आपले दा mole fraction पाइंट कराईटे ठीग आइज इथे P A जो असना राहे P A तो X A इंटू P T P B जो आहे तो असना राहे xb into pt okay आता ही जर लोजिक का अपन अप्लाई के लह इथे pa by pb pa by pb will come out to be xa by xb कशा ओरूं काल रहे है ताजे वर्ती मगाशिज लिला होता आपन डालतन्स लौ तो यूजिंग डालतन्स लौ का कंसेप्ट we can come up towards this equation राइट आता एकदा ही एक्वेशन मी आलों कि हाँ वाल्यूस फक्त आपलाई सब्स्ट्रीट कर रहे है ठीक है वाल्यूस जर सब्स्ट्रीट के लिया तो इथे बनना रहे है अपलाई गड़े 4.5 अपन 5.5 िया इक्वेल टूू से अपोन एक्स भी ऑएक्सट कर रहे है तो माला अजोने सली यह एकदीशन आहे दाट XA और XB का addition is equal to 1 ताच यह addition का आसते इकल to 1 आसते ताम यह पहले तर हे जे दोन options आएथ हे दोन option cutdown होती है आता हे जे राहे ले ले दोन options आएथ ताच यह मदरे A और B फाइंड कर आएथ ताच यह दिस तो है XP दिस तो है ताच यह दिस तो है ताच यह दिस तो है 4.5 आपान 5.5 ताच यह लिव शुक्तों मीज 0.45 अपान 0.55 विच इस यूर आंसर option C इथे match point डाउन आड़ा है option काने X से आधी पाई जे आनी X भी नन तर पाई जे ठीक है सिक्वेंस पर मैंटर कर तो यह अंसर रॉंग साल है नेक्स भगा और नियोन डायोक्सीजन मिक्स्टर अपने देलेल आहे नियोन चाहे नियोन आहे आणि डायोक्सीजन बंजे ओटू अगेन नॉन रेक्टिव गैसेस तो नक्की जिते डायोक्स लोग अपलाई होई बहुभी आता कसावे ने अपलाई होता है तो बगा आता देचा मधे 64 g O2 64 g O2 आहे मास गीवन आए 160 ग्राइम नियोन गीवन आहे और देल मास Molar मास तुमाला 9 पाई चैं, Molar मास for O2 ते बनतर 32 NIE आहे NIE आहे मोलार मास बनतर 20 Okay, टोटल प्रेशर गीवन आहे और पार्शेल प्रेशर ऑप ऑकस्सीजन अपलेला डा़किलेट करेचे तो P O 2 find करें चे P O 2 will be X of O 2 mole fraction of O 2 into total pressure X of O 2 का असना रहा है तो N of O 2 moles of O 2 upon total moles total moles बन्जेट O 2 चे moles plus nuance मोल चे moles into total pressure into का असना रहा है total pressure now N of O 2 जर भगल तो 64 by 32 ताचा अंसर रहा है ना रहा है तो nuance रही 160 by 20 ताचा अंसर असना रहा है 8 तो इथर है रहील अपले करे 2 upon 2 plus 8 into 25 2 upon 2 plus 8 into 25 ताचा रहा है 2 by 10 into 25 ताचा अंसर अपले करे बन्ना रहा है equal to 5 okay which is our option A somehow है select होत नहीं है okay 5 bar will be the answer somehow ताचा वाती थोर स खराब धाल यानी I don't know something wrong with this system we will move to the next question भगा आता next question मने काया है third we have to find final volume आपनेला काय कराइचे ता final volume fine कराइचे कोणा सरी fine कराइचे ता 2 moles of an ideal gas जो expand होतो है 3dm cube person at constant pressure to 1.6 bar 1.6 bar नहीं pressure ला तो मुह होतो है आणी work done आपनेला गीवन आहे actually हाँ जो question आहे somehow this question is based on 12th standard का एक chapter 12th standard सा chapter आहे which is chemical thermodynamics तो तैचा और बेस question आहे बड़ सम्हाव मी चुकुन हां mention के लाए states of matter मदे तो I won't prefer to solve this question here कॉस बड़ेच दने 11th standard चे students आसना राहे जन चाहा लक्षा ते नहीं question तो I will skip this question for this video आणी I will shift this question to thermodynamics आणी तिथे आपन हा question discuss करू okay so you can skip your question in this pdf as well जी pdf तुमाला मीरन आ राहे description मदे description मदे जाउन link लाजर क्लिक कर आल तो तुमी ती ते टेलिग्राम ग्रूप ला जाइन करू चाहो ती तुमाले ही pdf मियल तो you can skip this question cause this question is from thermodynamics okay all right we'll shift to next question next question मदे बखा काया है third what is new temperature what is new temperature of gas when initial volume of 3dm cube at 300 k is double at constant pressure pressure constant आए constant pressure ठेवले आणी constant pressure अस्ताना volume आणी temperature चाह रिलेशन हे जे रिलेशन आए त्यालास मुंटा आपन चाहल्स लौ थर्ड question आए चाहल्स लौ चाहल्स लौ चाहल्स लौ त्यार रिलेशन नुसा वी वन बाई T1 equal to V2 बाई T2 अस्तान और इवन यू डॉंट हाव तू सॉल्ल तू क्वेस्टन इते simple असा है की volume आणी temperature त्यान्सा डायरेक्ट रिलेशन आए तो जड़ सोमर्स लौ रिल्यूम के लौ जाए अपरन्स लौ अस्तानी आपन्स लौक रायरेक्ट रिल्यौ सिप्रेचर जा पहल्स करतके लौहिकरण आपन काई के लए 10 degree Celsius ने temperature increase के लए relation आए आपने गड़े V1 by T1 equal to V2 by T2 V1 given आए 4 divided by T1 जो आए तो 0 degree Celsius मंझे 273 Kelvin असे equal to असनर आए V2 upon T2 10 degree Celsius ने वाड़ा हुला है मंझे तोज हला 283 और यहाजर values आपन इथे substitute के लिए 283 upon 273 into 4 तो जे अंसर एना रहे ते 4 पेक्षा थोड़स स जासता असे 4 पेक्षा थोड़स स जासता अंसर मंझे एकट ओप्शन दिस तो एड़े 4.14 okay and these were the questions from chapter states of matter okay so try to practice these questions on your own try to practice more questions based on same concept try to revise this from one short videos as well as keep on reading textbook textbook reading is very important while solving Nusta solving is not sufficient Nusta reading is also not sufficient this both things should go hand in hand okay so all the best for your exams and see you in next lecture